मौन रहने के नौ फायदे एक मौन रहने का अर्थ यह नहीं है कि कोई भी परेशानी है तो बोलना नहीं बलकि आवशक बातचीत से बचना हैं, दोस्तों कुछ वक्त चुप रहकर खुद के साथ बिताने से अनेक फायदे मिल सकते हैं। दो शांत या मौन रहने वाला व्यक्ति कई बार आवशक रूप से उत्पन होने वाले बिवादों से बच जाता हैं, जो कई बार बिना सोचे समझे बोलने या प्रतिक्रिया देने के कारण उत्पन होती हैं। तीन दोस्तों जितना हम कम बोलते हैं, उतना ही एनरजी हमारे अंदर बची रहेगी, इससे हम बाकी के जरूरी काम पर अच्छे से ध्यान लगा पाएंगे। चार जितना खुद को मौन रखेंगे, उतना ही आपका अपने क्रोध पर नियंतरन रहेगा। पांच मौन रहने से दिमाग शांत रहता हैं और ध्यान के इंदरित करने की चमता में सुधार होता हैं। छे मौन रहने से क्रियेक्टिविटी बढ़ती हैं, यह हमें नए विचारों को विट्सित करने और समस्याओं को हल करने में मदद करता हैं। साथ मौन रहने से रक्तचाप और हरदय गती कम हो जाती हैं। आठ मौन रहने से समरण शक्ती और सोचने की सक्ती बढ़ती हैं। नौ मौन रहने से आप अपने आपको और अधिक जान सकते हैं और अपने लक्षियों के प्रती अपने आपको और अधिक समर्पित कर सकते हैं दस मौन रहने से मन को शांती मिलती हैं और आपके अंदर सोचने की शक्ती और अधिक बढ़ जाती हैं दोस्तो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिए